जम्मू कश्मीर की एक्टिविस्ट यानामीर ने ब्रिटेन में यूके की पार्लिमेंट में खड़े होकर स्पीच दी है यानामीर ने अपने भाषन में भारत को लेकर खुल कर तारीफ की है और पाकिस्तान पर सीधा निचाना साधा है उन्होंने बोला है कि मैं मलाला यूसुफ जई नहीं हूँ जिसे अपने कंट्री को छोड़ कर बाहर फॉरन कंट्रिस में शिफ्ट होना पड़ेगा मैं भारत की बेटी हूं भारत में रहती है और मुझे तमाम सहूलते मिलती है आप देखेंगे 370 का अर्टिकल के बाद वहाँ पर डिवैलेमेंट पर डिवैलेमेंट हो रही है हर काम वहां पर जो आप सुच सकते हैं जो कि डिवैल्प कंट्री में होता में नरिंदर मोदी ने करके दे दिया उन्हें वो छिफ उनके अपने लोगों के लिए पाक्स्टार नी जितनी भी ड्रामे बाज है जितनी भी आपकी abam आपके पास जो अपने सूबे हैं जो आपके पास अपने मसाइल है वो आपसे टैकल होनी रहे तो आपने कश्मीर को आपने जाके क्या आपने स्पोर्ट करनी है अब इंडिया के कश्मीरी ये कहते हैं कि जनाब आप सब पाकिस्तानी हमारी फिकर छोड़े और आप अपने मुल्क के अंदर आटा, रोटी और सस्ती बिजली के रिए कोशिश करने तो ये जादा बेहतर है हमारे विजनेरी लीडर थे महराज हरी सिंग, उनको बता हो था, वो जो पहले ही, उन्होंने सो साल का फ्यूटर पहले ही देख के रखा था जैन वाई, उन्हें साइन नहीं किया था, इंस्ट्रूबिट ओफ एक्सेशन विद पाकिस्तान, क्यों करते हैं, अगर हम पाकिस्तान के साथ आज होते हैं, तो हम बरबाद होते हैं जैन दोस्तो, कश्मीरी पत्रकार और एक्टिविस्ट जैना मीर ने बिटेन की संसद में भारत की जम कर तारीफ की, और पाकिस्तान द्वारा फैलाई जा रही मन गढ़नत कहानियों पर जम कर लताड लगाई, जैना मीर को बिटिश पारलिमेंट में आयोजित संकलब दिव कारिकरम में समानित करने के लिए बुलाया गया था, जहां जैना ने कहा मैं मलाला नहीं हूँ, जिसको अतंकियों की धंकी मिलने के कारण देश शोड़ना पड़ा हो, मैं अपने देश में पूर्ण सुरक्षित हूँ, जैना ने आगे कहा किश्मीर भारत का अभिन अंग है और बहां सभी स्वतंतर और सुरक्षित है, जैना ने आगे किश्मीर पर जूटा प्रोपगेंडा और किश्मीर को बदनाम करने वालों को भी जम कर लतार लगाई, और धर्म के अधार पर भारतियों का दुरूबी करन बंद करने को कहा, जैना ने आगे कहा, आतंगवाद क करना हजारों किश्मीरी महलाएं पहले ही अपने बेटों को खोच चुकी है, हमारे पीशे आना बंद करें, और मेरे किश्मीरी सुमधाय को शांती से रहने दें, बही पर जाना दौरा दी गे स्टेटमेंट पर पाकिस्तानी मेडिया सदमे में है, जाना मीर, उनकी तरफ से यूके की पार्लिमेंट के अंदर एक स्केटमेंट पास्ट की गई है, बहुत जादा मतलब इस त्रेंडिंग के अंदर जा रहा है कि मैं जो है, मलाला यूसफ जाही नहीं हूँ, मैं अगर कश्मीर में रह रही हूँ तो मैं आजाद हूँ और बड़े ही मतलब महफूस तर रियालिस्टिक स्टोरी दी है, रियालिस्टिक बाते उन्होंने कही है वहाँ पर कि I am not Malala, I am a free Kashmir, I am living a life of freedom in Jumu and Kashmir, in Indian Jumu and Kashmir, तो I think यह चीज मैं बार बार कहती आ रहे हूँ कि हम लोग अजाद है, जिस तरीके से हमें रेप्रेजेंट किया जाता है Pakistan मैं, अभी मैं कुछ वीडियो देख रहे थी वहाँ पर मगर मच के आसु आदे लोग डाल रहे थे, कश्मीरियों पर बहुत ज्यादा जुल्म हो और जो नहीं होना चाहिए हमारी जो गवर्मेंट है घटी है, मैं कहती हूँ कि अगर हमारी गवर्मेंट हमारे कश्मीरी बहन भईयों को नी बच रोता भी लगता देखते रहे हैं, लेकिन किसी में साथ नहीं दिया, यह सब अपनी इमिज बनाने पर लगे हैं, अवाम जाए भाड में, दुनिया जाए भाड में, इन्हें कोई फर्त नहीं पड़ता है, उनको फैसलिटीज दे रहे हैं, तो हमें तो खुश होना चाहिए लोग वहाँ पर फैसलिटीज एंजॉय कर रहे हैं, सस्ती चीजें, कैसी फैसलिटीज, कोई फैसलिटीज नहीं इमिल रहे हैं, एंतो अंसे पूच के देखे हैं, दुनिया के इंटरनेशनल इदारे वहां मौझूद है, दुनिया का सबसे बड़ा बेजिन उने बना दिया वो सिफ उनके अपने लोगों के लिए है कश्मीरी अब में जो मुसल्मान बसने है उनके नहीं है नहीं वो उनके कहां से होगे अगर मुसल्मान उनके सगे होते तो आज वो इन पर इतना जुल्मना कर रहे होते हमारी बेहन बेटियों को इस तरह बजारों में ना गुमारे हो पन्टने कहा हैं लोगों की आक्टिंग गज के साथ कुछ नहीं हो रहा हैं। मुसल्मान औरतों के साथ कुछ नहीं हो तुम्हारी कंट्री बर् शतार्導र प्डॉर में कि विभर खMoreश्मीर, तुम्हारी अध़ियनную, मैं यहां पर एक freedom life, हमारी life में एक freedom है और मैं यहां पर free life जी रही हो मैं यहां पर बहुत ही अच्छी life जी रही हो and that is based on a true story because every Indian Kashmiri is living the life of freedom is living the life of prosperity, is living the life of success Pakistan, जितने भी drama बास है, जितनी भी आपकी आवाम वो सड़कों पर drama बगारा करी है, कश्मीर के नाप पर हमारे नाप पर I think I am in Kashmiri and I am saying it again please, बंद करो एक drama, बंद करो हमारे नाप पर वो ओवरेक्टिंग, ओवरेक्टिंग की दुकारे खडी कर रखी है वह सड़कों पर अपने आप पर दियान दो, अपनी डिवलेप्मेंट पर दियान दो, आप देखो आप हमारे बारे बात कर रहे हो कि यहां पर ऐसे हैं, यहां पर वैसे हैं अवरेतों के साथ जुल्म हो रहे हैं, blah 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 this nonsense, ridiculous thing coming out from their mouths but what they are watching there की कार रहो तैंपल में बाकी लोगों के पूझा गरूम है गिर्जा गरूम है वह गलत नहीं है, वह जो हम लोगों की जमीने चाहिए, प्तान को, हम लोग से कोई प्यार भार नहीं है पाकिस्तानिों से कहते है रहर हम लोग along लिवन के साराण के संदों हम भी की जब 90smen आप लोगों को सुना था हमारे विजनेरी लीडर महरा राजीह խाapिसिंग तो पहले ही उन्होंने सो साल का फ्यूचर पहले ही देख के रखा था जन वाई उन्होंने साइं नहीं किया था इंस्ट्रोबिट ऑफ एकसेशन विद पाकिस्तान के साथ आ जोते तो हम बरबाद हो ना मीर्व ने तो कश्मीर को रिप्रेजंट किया और अब इंडिया के कश् को यानि कि की आजकल के जो हालात हैं जो हम बड़े ड्रामे बना रहे थी ऑफवानिस्टान भी के उधिशत्गर्फ है यह के एकॉनिमस बड़े बेतर है आजकल ह Leय जर्नलिस्ट जो है हो पाकिस्टान में वैटके यह भी वही कहcej रहे आप से मैं सवाल करना जाओंगी बीजेपी जब राज में नहीं थी तो पाकिस्तान स्टिल इंडिया से नफरत करता था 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 ना कि बारत कश्मीर कब से इंडिया के साथ है तो उससे पहले क्या पाकिस्तानी क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं हमें घंटा ही फारकनी पड़ता है पाकिस्तान में ऐसा है ही क्या आप मुझे बोले क्या है वहां पर डिवल्पमेंट है एजुकेशन ठीक है यह फिर आपकी रिसेर्च और स्पेस रिसेर्च और और यह वह तरक्की करी यह यह फिर आप लोग मार्स पर पहुंच चुके हो कि हम पाकिस्तान में यह पाकिस्तान के लोगों पर विश्वास करें पाकिस्तान के लोगों के बारे में सोचे कि वो क्या सोचते हैं वर्ल्ट टिक्स पाकिस्तान लाइटली और इंटर्टेन्मेंट के तोर पर यूज किया जाता है पाकिस्तान को तो